नमस्कार, स्वागत है आप सभी का इस कार्यक्रम में। आपके साथ मैं हूं स्वप्निल। इस सड़क पर इस कदर कीचड़ बिछी है, हर किसी का पांव घुटनों तक सना है। कवि दुष्यंत कुमार के ये लफ्ज जोधपुर के Jai Narayan Vyas University में भ्रष्टाचार की भयावहता को बयां करने के लिए काफी हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर्स की भर्ती प्रक्रिया में यूनिवर्सिटी प्रशासन ने जो किया वो शिक्षा जगत के लिए अब तक का सबसे स्याह पहलू है। भाई भतीजावाद के भंवर में यूजीसी के नियम हवा हो गए तो कायदे कानून ताक पर रखकर मुन्ना भाइयों को प्रोफेसर साहब बना दिया गया। रिश्वतखोरी का नंगा नाच चला, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट के डंडे के बाद इस पूरे भर्ती कांड की कलई खुल रही है। अब तक पूरे प्रकरण में 11 गिरफ्तारियां हो चुकी हैं। तो बने रहिए हमारे साथ, अगले आधे घंटे में हम पेश करेंगे मामले की Chargesheet. विधानसभा के बजट सत्र में जोधपुर के Jai Narayan Vyas विश्वविद्यालय में सहायक प्रोफेसर भर्ती घोटाले का जिन्न एक बार फिर बोतल से बाहर निकल आया है। जेएनवीयू शिक्षक भर्ती घोटाले के कारण विधानसभा के सत्र में विपक्ष बैकफुट पर चला गया है और सत्ता पक्ष विपक्ष पर भारी पड़ रहा है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद जैसे जैसे कानून का शिकंजा घोटालेबाजों पर कस रहा है, वैसे वैसे घोटाले में शामिल रसूखदारों के पैरों के नीचे से जमीन खिसकती नजर आ रही है।
जो ब्यूरोक्रेसी इनके दबाव में आकर अन्याय कर रही है, अत्याचार कर रही है, पुलिस प्रशासन कर रहा है कई जगहों पर, जिलों के अंदर, हम उनकी लिस्ट बना रहे हैं, उनको बख्शेंगे नहीं, ये हमने कह दिया है।
पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का ये बयान उस समय आया है जब जयनारायण विश्वविद्यालय में सहायक प्रोफेसर भर्ती पर कानूनी शिकंजा कसने लगा है। पूर्व कांग्रेसी विधायक जुगल किशोर काबरा की गिरफ्तारी के बाद गहलोत के इस बयान में उनकी बेचैनी भी हो सकती है। हो भी क्यों ना, देश के सर्वोच्च न्यायालय के आदेश पर पहली बार जांच सीधे गहलोत और उनके करीबियों के आसपास पहुंची है।
कांग्रेस सरकार के दौरान जेएनवीयू में सहायक प्रोफेसर भर्ती हुई थी, जिसमें कायदे कानून पर रसूखदारों का पलड़ा भारी रहा। सहायक प्रोफेसर भर्ती मामले में रसूखदारों के वजूद का खुलासा भी जेएनवीयू द्वारा जारी की गई अंतिम चयन सूची ही कर रही है। जरा देखिए, ये है वो सूची जिसमें शिक्षा जगत में पल रहे घोटाले की सड़ांध कई प्रतिभावान युवाओं को निराशा के भंवर में डाल चुकी है और रिश्तों की डोर को थामकर यह अभ्यर्थी सहायक प्रोफेसर के पद पर काबिज हो गए। जरा गौर से देखिए, इन सहायक प्रोफेसर साहिबान की योग्यता खुद से है या किसी के वरद हस्त से। राजनीतिक और प्रशासनिक रसूख के दम पर शिक्षा जगत में घोटाले की ये कहानी बड़ी घिनौनी है। लिस्ट लंबी है, सोचिए कितने बिना अप्रोच वाले योग्य अभ्यर्थियों के लिए ये सूची किसी काले साए से कम नहीं होगी। राजनीतिक और प्रशासनिक रसूख का खुला खेल चला तो भला यूनिवर्सिटी के शिक्षक और उनके रिश्तेदार कहां पीछे रहने वाले थे। जो नाम आप देख रहे हैं वो उन अभ्यर्थियों के हैं जिनकी तूती जेएनवीयू में सरेआम बोलती है। हकीकत यह है कि विश्वविद्यालय के शिक्षकों ने शिक्षा का ज्ञान तो सबको समान रूप से दे दिया, लेकिन सहायक प्रोफेसर पर भर्ती की बारी आई तो ये भी अपने रिश्तेदारों की पैरवी करने में पीछे नहीं रहे। यानी सूची को ध्यान से देखते हैं तो जय नारायण विश्वविद्यालय में सहायक प्रोफेसर समेत पूरी भर्ती प्रक्रिया में योग्यता पर भाई भतीजावाद हावी रहा है। कायदे कानून को ताक पर रखकर चहेतों को भर्ती करवा दिया, लेकिन जब देश की सर्वोच्च अदालत ने भ्रष्टाचारियों के इन कारनामों से पर्दा उठाने की हरी झंडी दे दी तो खलबली मचना स्वाभाविक है।
Chargesheet में जो जो जिन जिन धाराओं के तहत आरोप लगाए गए थे उन सभी आरोपों को कोर्ट ने प्रमाणित मानते हुए इन सभी 6 जो आरोपी हैं, पूर्व कुलपति, तत्कालीन कुलपति डॉक्टर भंवर सिंह राजपुरोहित, पूर्व विधायक जुगल काबरा, डूंगर सिंह खींची जो सिंडिकेट सदस्य थे, फिर लिपिक केशवन अबरारन, श्याम सुंदर शर्मा और दरियाव सिंह चुंडावत, इन सभी के खिलाफ आरोप प्रमाणित पाए जाने पर एसीबी कोर्ट ने आज पर संज्ञान लिया।
कांग्रेस के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भले ही ये दावा करते हैं कि वो ऐसे अधिकारियों की फेहरिस्त तैयार कर रहे हैं जो सरकार के साथ मिलकर काम कर रहे हैं, लेकिन एसीबी की Chargesheet में जो कांग्रेस नेताओं की जन्म कुंडली बनी है वो कांग्रेस के भविष्य के लिए अच्छी नहीं है। कैमरा पर्सन रमाकांत व्यास के साथ राकेश शर्मा, ETV news, Jaipur.
जेएनवीयू की भर्ती प्रक्रिया में ऐसा नहीं है कि केवल भाई भतीजावाद का भंवर जाल ही रहा, बल्कि यूनिवर्सिटी प्रशासन ने तो यूजीसी के नियमों की भी ऐसी धज्जियां उड़ाई हैं कि पूरा शिक्षा जगत शर्मसार हो जाए। नियमों को हाईजैक कर की गई ये भर्ती राजस्थान में उच्च शिक्षा के इतिहास का सबसे बड़ा काला अध्याय बन गई है।
सहायक प्रोफेसर भर्ती में बड़ा घोटाला, भाई भतीजावाद के भंवर में उड़े यूजीसी के नियम, रिश्तेदारी का खेल, नियम कायदे हुए फेल, मुन्ना भाई बन बैठे सहायक प्रोफेसर। कहते हैं लब और वार में सब जायज है, लेकिन जेएनवीयू भर्ती के जाबाज तो एक कदम और आगे निकले। यूजीसी रेगुलेशन 2010 के नियमों को ताक पर रखकर मुन्ना भाई सहायक प्रोफेसरों को नियुक्ति दे डाली। सुप्रीम कोर्ट में पेश एसीबी की Chargesheet में साफ खुलासा होता है कि यूनिवर्सिटी प्रशासन ने भर्ती प्रक्रिया में यूजीसी की तय योग्यता को भी दरकिनार कर अयोग्य अभ्यर्थियों को नियुक्त कर लिया। इतना ही नहीं, इस पूरी प्रक्रिया से सरकार को भी धोखे में रखा गया और राज्यपाल के आदेशों की आड़ लेकर पूरे खेल को अंजाम दिया गया। दरअसल यूजीसी रेगुलेशन एक्ट 2010 के मुताबिक सहायक आचार्य पद के लिए एनईटी, एसएलईटी, एसईटी की योग्यता अनिवार्य है, लेकिन भाई भतीजावाद के भंवर में सब नियम हवा हो गए और 109 में से 30 ऐसे मुन्ना भाई सेलेक्ट हो गए जो योग्य ही नहीं है। नियमों को हाईजैक करके अपनों को रेवड़ियां बांटने वाले जेएनवीयू के जिम्मेदारों पर नजर डालें तो सबसे ऊपर नाम आता है, वो है तत्कालीन कुलपति भंवर सिंह राजपुरोहित, जिन पर आरोप है कि इन्होंने यूजीसी के नियमों की खुलेआम धज्जियां उड़ाई है। इस फेहरिस्त में दूसरा नाम है चयन समिति के सदस्य और सिंडिकेट के प्रभावशाली राजनीतिक सदस्य जुगल किशोर काबरा का, जिन पर आरोप है कि उन्होंने अयोग्य उम्मीदवारों का चयन किया है। जिम्मेदारों में सिंडिकेट सदस्य डूंगर सिंह खींची, तत्कालीन डीन विधि श्याम सुंदर शर्मा, संस्थापक शाखा प्रभारी केशवन एम्बरन, चयन समिति में सरकार के प्रतिनिधि दरियाव सिंह चुंडावत पर भी अपनों को फायदा पहुंचाने, दस्तावेजों के साथ छेड़छाड़ जैसे आरोप हैं।
ये सारे तथ्य जब अनुसंधान हुए हैं तो ये पता चला है कि ये जो ऑर्डिनेंस से अप्रूव कराया गया था यही धोखे से अप्रूव कराया गया था। और धोखे से अगर हम किसी का कंसेंट ले लेते हैं तो वो कोई वैलिड कंसेंट नहीं माना जाता है, यह विधिक पोजीशन है। तो जो सबसे चौंकाने वाला जो बात सामने आया है वो ये आया अनुसंधान में कि ये जो ऑर्डिनेंस माननीय चांसलर राज से जो अप्रूव कराया गया है ये उनको अंधेरे में रखकर धोखे से रख के कराया गया है। और इसी ऑर्डिनेंस के तहत लगभग 1/3 असिस्टेंट प्रोफेसर जो भर्ती किए गए हैं वो यूजीसी के हिसाब से मिनिमम योग्यता नहीं रखते थे और हम ये कह सकते हैं कि वो सब स्टैंडर्ड लोगों की इन्होंने सिलेक्शन कर लिया है, जबकि बहुत भारी संख्या में बहुत अच्छे कैंडिडेट उपस्थित थे।
जेएनवीयू के तत्कालीन जिम्मेदार अधिकारियों ने यूजीसी नियमों की आड़ में धोखे से सरकार से अवैध आदेश भी जारी करवा लिए, जिसमें सहायक प्रोफेसर की भर्ती के लिए ऐसे अभ्यर्थियों को शामिल होने की छूट दे दी गई जो पीएचडी में अध्ययनरत थे, जबकि यूजीसी के नियमों के मुताबिक पीएचडी में अध्ययनरत अभ्यर्थियों को शामिल करने का प्रावधान नहीं है। यहां तक कि पीएचडी और एमफिल के बाद 8 साल के पढ़ाई के अनुभव को भी विश्वविद्यालय प्रशासन ने ताक पर रख दिया। ऐसे अयोग्य अभ्यर्थियों की सूची पर नजर दौड़ाएं तो पाएंगे कि सहायक प्रोफेसर बनने वाले इन अभ्यर्थियों ने नियुक्ति के वक्त योग्यता हासिल नहीं की थी। इन लोगों ने तय तिथि के बाद योग्यता हासिल की। एसीबी की जांच रिपोर्ट में खुलासा हो रहा है कि बाहरी राज्यों के अभ्यर्थियों को भी बंदरबांट की गई। यूपी निवासी सुरेंद्र कुमार को तो सामान्य की जगह आरक्षित कोटे में चयनित कर लिया गया।
इसके अलावा जो पूरी भर्ती प्रक्रिया है उसमें कहीं भी ऐसा कुछ नहीं रखा गया है जिससे लोगों के मन में एक विश्वास पैदा हो कि योग्यता या निष्पक्षता को तवज्जो दी गई है। ना तो स्क्रूटनी की ढंग से की गई, जो स्क्रूटनी सीट है उसको बदल दिया गया, जिनको जो अयोग्य घोषित किए गए थे उनको इंटरव्यू में शामिल कर दिया गया। ऐसे कई यूनिवर्सिटी एम्प्लॉय के रिश्तेदार हैं जो कट ऑफ डेट थी उस डेट को वो मिनिमम योग्यता ही नहीं रखते थे, फिर भी उनको इंटरव्यू में बुला के सिलेक्ट कर लिया गया। जो इंटरव्यू में किसी तरह की मार्किंग नहीं की गई, ऐसा प्रावधान है कि एक वैकेंसी के खिलाफ 10 लोगों को इंटरव्यू में बुलाया जाएगा, सबको बुला लिया गया। एक ही बोर्ड ने इंटरव्यू लिया और लगातार एक एक डेढ़ डेढ़ मिनट ले लिया। जिनको सिलेक्ट करना था, जिनके बारे में पहले से तय था, उनका ज़्यादा टाइम दिया गया, बाकी मेजोरिटी को ऐसे ही आके नाम पूछ के बाहर भेज दिया गया।
चहेतों को रेवड़ियां बांटने का ये खेल बेहद घिनौना है। सहायक प्रोफेसरों की इस भर्ती ने अनियमितताओं के सारे कीर्तिमान ध्वस्त कर दिए हैं।
भर्ती के दौरान साक्षात्कार में एक तो अयोग्य अभ्यर्थियों को आमंत्रित किया गया, वहीं इंटरव्यू में चहेतों के लिए साक्षात्कार बोर्ड ने यूजीसी द्वारा निर्धारित साक्षात्कार अंकों की प्रणाली को ही दरकिनार कर दिया। अभ्यर्थियों को अंकों की बजाय बोर्ड की सहमति के आधार पर सेलेक्ट कर लिया गया। इस पूरे खेल की कलई अब एक एक करके खुल रही है। Rakesh Sharma, ETV news, Jaipur.
और रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद स्वागत है आप सभी का। राजस्थान की उच्च शिक्षा इतिहास के सबसे काले अध्याय बन चुके जय नारायण व्यास विश्वविद्यालय में सहायक प्रोफेसरों की भर्ती में भाई भतीजावाद के साथ साथ यूजीसी और विश्वविद्यालय के नियमों की अनदेखी तो हुई ही, साथ ही इस भर्ती प्रक्रिया में योग्यता की निर्मम हत्या कर दी गई। देखिए ये खास रिपोर्ट।
जोधपुर जय नारायण विश्वविद्यालय ने सहायक प्रोफेसर भर्ती प्रक्रिया में यूजीसी नियम के तहत निर्धारित योग्यता को दरकिनार कर दिया है और अयोग्य लोगों को गले लगा लिया। एसीबी ने जो Chargesheet सुप्रीम कोर्ट में पेश की है, उससे खुलासा हो रहा है कि चहेतों को रेवड़ियां बांटने के लिए विश्वविद्यालय के जिम्मेदार अधिकारियों ने बड़ी संख्या में योग्य अभ्यर्थियों की राह को रोक दी है। कई विभागों के चयन समितियों के सदस्यों ने अपनों को भर्ती करने के लिए योग्य उम्मीदवारों को अयोग्य घोषित कर दिया।
जो जिस हिसाब से सिलेक्शन होता है होना चाहिए ताकि एक निष्पक्षता का भाव जगे, वो सारे चीज़ों को दरकिनार कर दिया गया और मोस्ट ऑफ the time जो विषय विशेषज्ञ है उसको दबा दिया गया, उसको डांट दिया गया और जो लोग सिफारिश जिनकी थी या जिनका पक्षपात करना था अयोग्य रहते हुए उनका चयन कर दिया गया।
आइए एक नजर उन अभ्यर्थियों पर डालते हैं जो यूजीसी के नियमों के दायरे में नहीं आते थे, फिर भी विश्वविद्यालय के जिम्मेदारों ने उन्हें साक्षात्कार के लिए आमंत्रित किया। Doctor Vibha Bhoot, doctor Rajnikant Trivedi, doctor Rakhi Vyas, doctor Kamini Ojha, doctor Richa Bohra, doctor Jaya Bhandari, doctor Beenu George, doctor Lali Singh, doctor Pratibha Sankhla, doctor Mahendra Purohit, Doctor Nagendra Singh Bhati, doctor Umesh Raj Tated, doctor Asha Rathi, doctor Ashish Mathur, doctor Ramesh Kumar Chauhan, doctor Rachna Dinesh Modi, doctor Kamini Sharma, doctor Sangeeta Parihar, doctor Om Prakash, doctor Amita Dhariwal, doctor Virendra Singh, doctor Shiv Kumar Barbar, doctor Lekhu Gehlot, doctor Poonam Punia. ये वह 24 नाम है जिनकी पीएचडी की डिग्री यूजीसी रेगुलेशन 2009 के तहत नहीं आती है। फिर भी विश्वविद्यालय के जिम्मेदारों ने इन्हें रेवड़ियां बांटने का काम किया। इन उम्मीदवारों ने आवेदन के समय अपनी पीएचडी की डिग्री तक शामिल नहीं की थी, लेकिन जय नारायण विश्वविद्यालय शिक्षक भर्ती कमेटी ने राज्य सरकार के आदेशों की खुलेआम अवहेलना की। राजनीतिक रसूख वाले इन सभी अभ्यर्थियों को सहायक प्रोफेसर के पद पर अवैध तरीके से नियुक्ति दे दी गई। जोधपुर से सहयोगी ललित सिंह के साथ राकेश शर्मा, ETV news, Jaipur.
और रुकते हैं एक ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद स्वागत है आप सभी का। सहायक प्रोफेसर भर्ती प्रक्रिया में एसीबी की Chargesheet में कई चौंकाने वाले खुलासे हो रहे हैं, जहां रसूखदारों की नजदीकियों को गैर कानूनी तरीके से नियुक्तियां दी गईं, वहीं साक्षात्कार बोर्ड के सदस्य रिश्वतखोरी के जरिए अपनी तिजोरी भरने में भी पीछे नहीं रहे। जांच के दौरान एसीबी को मिले साक्ष्यों से कई बड़े खुलासे हो रहे हैं।
एसीबी ने जय नारायण यूनिवर्सिटी के सहायक प्रोफेसर भर्ती मामले में नए सिरे से जांच शुरू की है, जिसके तहत घोटाले से जुड़े सभी अधिकारी और पदाधिकारियों के बैंक खाते खंगाले जा रहे हैं। एसीबी ने इस काम के लिए जयपुर, जोधपुर समेत कई शहरों में संबंधित बैंकों के प्रबंधन को नोटिस थमाए हैं। दरअसल एसीबी ने जब अभ्यर्थियों, आरोपियों और पीड़ितों से पूछताछ की तो खुलासा हुआ कि आवेदन प्रक्रिया से लेकर साक्षात्कार और अंतिम सूची जारी होने में बड़े पैमाने पर रिश्वत का लेन देन हुआ है। एसीबी ने सुप्रीम कोर्ट में पेश की गई Chargesheet में भी रिश्वत कांड का खुलासा किया है।
जो एक कैंडिडेट का सिलेक्शन के लिए पूरा होना चाहिए, उसकी जो एकेडमिक क्वालिफिकेशन है, उसने कोई अगर बहुत अच्छा काम किया उसको फिर इंटरव्यू का परफॉर्मेंस, ऐसा कोई नहीं किया गया। इनफैक्ट कुछ विषयों में तो 200-200 300-300 लड़कों को एक दिन में इंटरव्यू कर लिया गया। अब कैसे इन्होंने बेस्ट 4 सेलेक्ट किए होंगे, ये तो कोई भी साधारण आदमी समझ सकता है कि इंटरव्यू एक मियर फॉर्मेलिटी थी और जो कैंडिडेट सेलेक्ट हुए उसमें काफ़ी कैंडिडेट प्री डिसाइडेड थे।
एसीबी की Chargesheet में खुलासा हुआ है कि साक्षात्कार बोर्ड के विषय विशेषज्ञों के सामने तत्कालीन कुलपति भंवर सिंह राजपुरोहित ने खुद स्वीकार किया कि उनके ऊपर जबरदस्त राजनीतिक दबाव था और उच्च राजनीतिक रसूखदारों ने उनको चयन के लिए 5-5 सूचियां थमा दी। साक्षात्कार के लिए आए विषय विशेषज्ञ हैरान तब रह गए जब चयन की अंतिम सूची जारी की गई। इस सूची में बोर्ड द्वारा चयनित किसी भी अभ्यर्थी का नाम नहीं था और न ही अंतिम सूची पर साक्षात्कार बोर्ड में बैठने वाले सदस्यों के हस्ताक्षर थे। जेएनवीयू प्रबंधन द्वारा जारी की गई अंतिम चयन सूचियों में से किसी पर भी यूजीसी के नियमानुसार हस्ताक्षर भी नहीं करवाए गए, जिनसे साफ होता है कि सूचियां मनमर्जी से जारी कर दी गई। इस पूरे खेल को बेनकाब करने के लिए एसीबी हर उस पहलू पर नजर दौड़ा रहा है जो लोक सेवकों और रिश्वतखोरों को जेल की सलाखों के पीछे भेजने के लिए काफी है। Rakesh Sharma, ETV news, Jaipur.
वहीं इस मुद्दे पर पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने ईटीवी राजस्थान से खास बातचीत की और वसुंधरा सरकार पर तीखे प्रहार किए।
देखिए, भर्ती तो हुई है वहाँ पे, भर्ती जयपुर में भी हुई है, जोधपुर में हुई है, कहीं कोई शिकायत नहीं आई थी। कुछ लोग शिकायत करते ही हैं, स्वाभाविक है, पर सरकार ने खुद ने जानबूझ के बदले की भावना से काम कर रही है, मुकदमे दर्ज कर रही है। हाईकोर्ट ने क्वैश कर दिया उस मुकदमे को।
देखें अब इस Chargesheet का अंजाम क्या होगा। फिलहाल इतना ही, नमस्कार।